तो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले कुछ ऐसा वाला कैरोजल। तो यहाँ पे अगर देखो हम लोग ये वाले कैरोजल को हम लोग उसमें कन्वर्ट करने वाले। तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो आप देख लो, उसमें मैंने बताया कि ऐसा नॉर्मल बेसिक कैरोजल कैसे बनाते हैं। ओके, तो आप देख लो। तो हम लोग इसी को एक कन्वर्ट करने वाले हैं ऐसे कुछ कैरोजल में। लाइक इसमें लेफ्ट और राइट जो है वो आ, क्या बोलते हैं, वो थोड़ा सा धुंधला है एक तरीके से, और जो सेंटर है वो थोड़ा सा डार्कर दिख रहा है, और ये जो है वो माउस के व्हील से स्क्रॉल हो रहा है। तो ये वाला आपको पता करने का है कि माउस के व्हील से कैसे स्क्रॉल हो रहा है, तो आप मेरा पिछला वीडियो देख लो, उसमें आपको पता चल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम लोग के पास ये कैराउजल है, ये मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, पिछले दो वीडियो से मैं यही बता रहा हूँ। तो हम लोग इसी को बेसिकली इसमें कन्वर्ट करने वाले हैं। ओके, तो मैंने ये वी एस कोड खोल दिया है, ये हम लोग का यही फाइल है। अभी इसका कोड अगर आपको चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा गिटहब का, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। ओके, तो इसको मैं कंट्रोल शिफ्ट एस करके आउल थ्री करके सेव करता हूँ। ओके, सो आउल थ्री करूँगा तो क्या है ना, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये हम लोग का थर्ड फाइल है, पहले दो फाइल आपको मिल जाएंगे, हम ये भी तीसरा फाइल। ओके, सो यहाँ पे सबसे पहले जो चीज़ आपको डालने की है वो है सेंटर थ्रू, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में निकाल दिया था, और लूप थ्रू, ये दो चीज़ आपकी रहनी चाहिए। ओके, तो इससे क्या होगा, सेंटर मतलब कि हम लोग का एक सेंटर एक्टिव हो जाएगा। जैसे इसमें ये सेंटर, ये थ्री वाला सेंटर है, अभी जैसे ये होगा तो फोर सेंटर हो गया, फाइव सेंटर हो गया, सिक्स सेंटर हो गया, फिर सेवन सेंटर हो गया, ऐसे करके। ओके, और लूप थ्रू से क्या होता है, लूप थ्रू मतलब कि मेरा जो ये है वो लूप होते रहेगा। अभी देखो इसको मैं नेक्स्ट नेक्स्ट कर दूँ तो ये किसी रीज़न से नहीं हो। ओके, मैं आउल टू पे हूँ ना, तो आउल थ्री को इसको ओपन इन लाइव सर्वर किया। अभी देखो यहाँ पे वन और सेवन, इसको मैं आगे पीछे कर सकता हूँ। लूप मतलब कि ये पूरे लूप में घूम रहा है, पहले one two three four five six seven और फिर वापस से वन। ओके, तो ये हो गया। अभी सेंटर मतलब देखो, अगर मैं यहाँ पे लूप नहीं लगाऊंगा ना तो आपको पता चलेगा सेंटर क्या होता है। तो देखो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये फर्स्ट सेंटर है, जैसे मैं आगे जाऊँगा सेकंड सेंटर हो गया, तो आगे गया थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फिफ्थ, तो यहाँ पे लास्ट सेवन है। ओके, तो किसी रीज़न से यहाँ पे सेवन नहीं आ रहा है, बट वो हम लोग ने लूप नहीं लगाया ना, तो सेवन इसके लिए नहीं आ रहा है, तो आपको इसके लिए लूप लगाना होगा। ओके, तो अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो आपको लूप लगाना ही होगा। ओके, तो ये हो गया। अभी यहाँ पे थोड़ी सी सी एस एस डाले के बहुत छोटा सा वीडियो बनेगा ये, और एकदम छोटी सी, मतलब पाँच से छः लाइन की हम लोग खाली सी एस एस डालने वाले। ओके, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रैपर को टारगेट करता हूँ। आपको पता ही होगा मैंने रैपर को टारगेट करके ये कस्टम क्लास से मैंने बनाई है। ओके, और यहाँ पे लिखूँगा dot owl items, I T E M, item लिखना, एस मत डालना, हाँ। ओके, इसको सिलेक्ट किया। अभी यहाँ पे इसमें मैं डालूंगा opacity point five, point five कैसा रहेगा देखते हैं। तो रिफ्रेश किया तो ये बेटर है, तो पॉइंट फाइव नहीं पॉइंट सेवन रखते हैं, point seven is better. Okay, much better. अभी सिंपल बराबर इधर पे वापस से रैपर डालो और फिर वापस से आउल आइटम सेंटर आइटम और फिर इसके साथ ही डॉट सेंटर लगाओ बिना स्पेस के। ओके, ये चीज़ याद रखना, आउल आइटम डॉट सेंटर ऐसा पूरा लिखना है आपको, और यहाँ पे ओपेसिटी वन कर दो। तो ये इतना ही करने के बाद आपका ये पूरा कैरोजल बन गया। अभी यहाँ पे लाइक कहीं कहीं पे रहता है कि हम लोग का जो सेंटर है वो थोड़ा सा बड़ा दिखता है और लेफ्ट राइट के थोड़े छोटे दिखते हैं, तो वो कैसे करेंगे? तो यहाँ पे जो सेंटर लिखा हुआ है, जहाँ पे डॉट सेंटर भी आपने लगाया है, आपको वहाँ पे एक ट्रांसफॉर्म लगाना होगा और यहाँ पे लिख लो वन पॉइंट वन लिखोगे। एक चीज़ तो ये हो सकती है कि लेकिन ये बहुत बड़ा हो जाएगा, तो I guess आपको ये नहीं करना चाहिए, सिर्फ वन डालो और ऊपर वाले में जहाँ पे हम लोग ने आउल आइटम लिखा था उसमें आप डालो ट्रांसफॉर्म स्केल पॉइंट नाइन, तो क्या होगा ना, ये बैलेंस हो जाएगा। सो देखो ये लेफ्ट राइट के छोटे हो गए और सेंटर का बड़ा है, और जैसे ही मैं इसको नेक्स्ट करूँगा तो देखो सेंटर का बड़ा हो गया वापस से सिंपल। तो ये एकदम ईजी चीज़ है। अगर आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो बोल देना। ये हम लोग का मोस्ट प्रोबेबली owl carousel का लास्ट ट्यूटोरियल होगा और ये एकदम छोटा सा ही है, मेरे को पता है, because यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ और सिर्फ देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, मैं आपको इसका लॉजिक समझा देता हूँ। ओके, तो सेंटर थ्रू करने से क्या होता है ना कि यहाँ पे हमारे इस कैरोजल के अंदर सेंटर में जो है वैल्यू, उसका जो वैल्यू है ना, मतलब उधर पे एक क्लास आ जाती है सेंटर करके। अगर अभी ये फास्ट फास्ट जा रहा है तो मैं इसको है ना स्पीड है ना थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, तो यहाँ पे ये टेन टेन थाउजेंड सेकेंड मतलब दस सेकेंड में ये होगा। ओके, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, I guess आपको नहीं दिख रहा होगा, तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पे कैसे owl item dot active dot center लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे भी नीचे देखो अभी ये नीचे चला गया। तो जैसे जैसे मैं नीचे जाऊँगा तो देखो ये चेंज होके नीचे नीचे जाएगा या फिर वापस से स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा। ओके, तो यहाँ पे एक बेसिकली एक क्लास लग रही है जिसका नाम आ रहा है सेंटर। देखो दिख रहा है ये सेंटर, सेंटर में मैंने लगाया था बराबर। अभी आउल आइटम्स में मैंने पॉइंट नाइन लगाया और उसका ट्रांसफॉर्म छोटा कर दिया। ओके, सिर्फ इतना सा एक बेसिक लॉजिक है ये, इसमें कुछ आपका मतलब समझने के लायक है ही नहीं, मतलब समझने की चीज़ ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको ये दो क्लास के साथ खिलवाड़ करने का है, जो कि है आउल आइटम और owl item dot center. Okay, so यहाँ पे ये क्लास है। अभी ये रैपर मैंने इसके लिए डाला क्यों करके ये मेरी कस्टम क्लास है यहाँ पे, क्यों करके मैं चाहता हूँ अगर फॉर एग्जाम्पल के लिए अभी ये चीज़ है बराबर, अभी सिमिलरली ऐसा पाँच से दस से तीस, देखो फॉर एग्जांपल अब मैंने यहाँ पे दूसरा कैरोजल बना दिया बराबर, बराबर है। अभी यहाँ पे क्लास वगैरह सब कुछ सेम डाला, रैपर डाल दिया मैंने। ओके, लेकिन अभी यहाँ पे अगर मैं रैपर टू डालता हूँ, रैपर टू डालता हूँ और यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ओके, सो यहाँ पे नीचे देखो ये सेम वर्क कर रहा है किसी रीज़न से। ओके, शायद से मैंने ओके रैपर टू ऐसा, तो रैपर टू डाल दिया मैंने। सो अभी देखो यहाँ पे कैसे, देखो यहाँ पे ये नॉर्मली दिख रहा है, खाली चेंज हुआ है तो ऊपर वाला चेंज हुआ है। ओके, तो आप आपको इतना समझ में आ गया होगा। इसके लिए मैं रैपर करके क्लास डाला था। ओके, तो उसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, वो खाली मैं आपको बता रहा हूँ क्यों करके अगर आप कस्टम क्लास डालोगे तो वो एक एक बेटर चीज़ रहती है। और तो और मैं यहाँ पे I M G carousel भी ले सकता हूँ, उसमें कोई इशू नहीं है। मैं रैपर डायरेक्टली ले लिया, ऐसा कोई मतलब ये नहीं है, रूल नहीं है कि मैं I M G carousel नहीं ले सकता, ले सकता हूँ, मैं रैपर भी ले सकता हूँ। मैं इनफैक्ट Owl carousel भी ले सकता हूँ। लेकिन अगर मैं Owl Carousel लूँगा तो जितने भी मेरे वेबसाइट पे Owl Carousel है सब पे सेम चीज़ अप्लाई हो जाएगी। ओके, तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा और आपको कैसा लगा ये वाला कैरोसेल सीख के मेरे को बताना। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस बारे में चाहिए, एक वीडियो का टॉपिक तो मेरे पास पड़ा है अभी भी, तो वो मैं इसके बाद ही डालूंगा। तो आपको नेक्स्ट वीडियो किसके तो कौन से टॉपिक पे चाहिए कमेंट करके बताना। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा, बाय बाय।